ओम नमस्षिवाय जै महाकाल दोस्तों सिव पुराण के अंसार सीवलिंग पर बेल पर चड़ाने का एक्रम भी है सास्त्र कहता है कि जब आप सीवलिंग पर बेल पर चड़ाने जाओ तो सबसे पहले पहला बेल पत्र सीवलिंग की जलाधारी पर चड़ाना चाहिए फिर दूसरा बेलपत्र जहां सीवलिंग रखा हुआ है उस कटी भाग पर चड़ाना चाहिए तीसरा बेलपत्र भगवान संकर की सीवलिंग पर चड़ाना चाहिए और चोथा बेलपत्र जहां भगवान संकर का तिशूर रखा है वहां पर चड़ाना चाहिए फिर पांचवा बेलपत्र मंदे से जब आप बाहन निकलने लगो तो नंदी बाबा के ओपर बेलपत्र चढ़ा कर फिर मंदे से बाहन निकलना चाहिए तो जो मनवांचित फल मांगोगी वो भगवान संकत जल्दी पूर कर देते हैं हर हर महादेव